प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं सुहानी सिंह, स्वागत है आपके प्राइम टीवी के सबसे खास प्रोग्राम शख्सियत में। जी हाँ, आप जानते हैं कि हर सप्ताह हम आपको शख्सियत में एक नए और प्रचलित और महान व्यक्ति से आपको रूबरू कराते हैं। इसी तरह हम आज राजधानी लखनऊ के सबसे प्रचलित महान व्यक्ति Lucknow public school and colleges के संस्थापक और प्रबंधक से आपको हम आज रूबरू कराएंगे। तो इस वक्त हमारे साथ मौजूद है Dr.SP Singh. सबसे सर स्वागत है आपका प्राइम टीवी में। सर।
Thank you.
Sir अपने बारे में सर हमारे प्राइम टीवी के सर जो दर्शक हैं उनके बारे में सर कुछ आप बताइए। सर।
मेरा नाम एसपी सिंह, पूर्व सदस्य विधान परिषद एवं संस्थापक महाप्रबंधक Lucknow public schools and colleges, जिसकी बारह शाखाएं उत्तर प्रदेश और दिल्ली में कार्यरत हैं। दो शाखाएं इस वर्ष नई और शुरू होने वाली हैं। इस तरह से कुल चौदह शाखाएं हो जाएंगी। मैंने संकल्प लिया था कि शिक्षा के क्षेत्र में रह कर के कुछ सेवा करूं।
सर आप पूर्व विधान परिषद भी हैं, समाज सेवा भी हैं और सर आप स्कूल कॉलेजेस के प्रबंधक और स्थापक भी हैं। तो सर इसके बारे में सर आप कब और कैसे सर शुरुआत की, इसकी सर बताइए।
इसकी शुरुआत मैंने 1983, लगभग 40 साल पहले एक किराए के भवन में एक विद्यालय स्थापित किया था। उसके बाद धीरे धीरे मेहनत करते हुए, अच्छे लोगों को, अच्छे टीचर्स को जोड़ते हुए आज 12-14 ब्रांचेज होने जा रही हैं और एक बड़ा ऑर्गेनाइजेशन बन गया है जिसमें 2000 से अधिक टीचर्स और अट्ठाईस हज़ार, लगभग अट्ठाईस हज़ार बच्चे इस समय शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं और लाखों बच्चे अब तक पढ़ के निकल चुके हैं। तो इस तरह से लखनऊ पब्लिक स्कूल अब प्रदेश ही नहीं India के जाने माने स्कूल्स में गिना जाता है। इसका एक डिग्री कॉलेज भी है, Lucknow public college of professional studies, जहां पर BBA, BCA, BCom honours, BCom और बीजेएमसी पांच कोर्स चल रहे हैं और उनमें उसकी भारी डिमांड है और हमारे यहाँ बच्चे पढ़ कर के जॉब पाते हैं। तो यही चल रहा है।
सर आप पूर्व विधान परिषद के सदस्य भी रह चुके हैं, सर उसके बारे में कुछ हमारे सर दर्शकों को बताइए। सर।
विधान परिषद सदस्य का चुनाव मैंने 2002 में लड़ा, ये सोच करके कि हमें शिक्षा के साथ साथ शिक्षा से जुड़ी हुई जो राजनीति है उसमें भी जाकर के प्रदेश के युवाओं को होनहार नागरिकों को सबके उनके लिए कुछ कर सकें, इसीलिए मैंने विधान परिषद का चुनाव लड़ा और जीता। फिर 2008 में पुनः जीता और 2014 में अपनी धर्मपत्नी कांति सिंह को मैंने चुनाव लड़ाया, उनको भी जिताया। इस तरह से तीन बार हम लोग जो है विधान परिषद के सदस्य रह चुके हैं और लोगों के प्रश्न उठाए हैं, लोगों की समस्याएँ दूर की हैं, विकास कार्य कराए हैं। इस तरह से जो मेरा मिशन था कि शिक्षा के साथ साथ स्वच्छ राजनीति करके और सारे चुनाव हमने इंडिपेंडेंट लड़े, किसी दल का सहयोग नहीं लिया, किसी दल से नहीं लड़े। तो ये मेरी पहले से ही विचारधारा था, थी कि दलगत राजनीति से दूर हट कर के अपना जो है एक मुकाम बनाया जाए और शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षा से जुड़ी हुई राजनीति को किया जाए।
सर आप इन सभी को सर कैसे आप तालमेल बैठाते हैं? आप प्रबंधक, स्थापक और सर आप समाज सेवा भी साथ में करते हैं, तो सर इन सब के भी सर के, किस तरह से आप काम करते हैं, उससे सर हमारे सर दर्शकों को सर बताइए आप।
तालमेल बिठाने के लिए तो पूरा समय हम लोग वैसे भी हैं, चाहे राजनीति में हों चाहे न हों, और चाहे मतलब स्कूल के कार्य कर रहे हों, 24 घंटे एक ही उद्देश्य रहता है कि किस तरह से हम जनमानस के हित में कुछ कार्य करें, उनके बारे में सोचें और उनके लिए कुछ कर सकें। तो इसी भावना के साथ काम करते रहते हैं। विद्यालय प्रबंधन बहुत बखूबी करते हैं, उसके लिए तो हम लोग जो है हमारी पूरी एक टीम है, हमारे करीब 50-60 लोग स्टाफ है जो सुपरविज़न करते हैं और सारे प्रिंसिपल, सारे टीचर सब मिल कर के बहुत अच्छे ढंग से मैनेज करते हैं, बच्चों की विधिवत पढ़ाई कराते हैं। तो सबका अपना काम बटा हुआ है और एक एक दूसरे से लिंक्ड है तथा एक सुपरवाइजरी स्टाफ जो है, जो इंस्पेक्शन डिपार्टमेंट है, वो लोग भी अपना जो है क्वालिटी चेक करते रहते हैं। हम लोग भी अपने अलग-अलग सोर्सेज से क्वालिटी कंट्रोल पर पूरा ध्यान देते हैं, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चरल क्वालिटी हो, चाहे गेम्स की फैसिलिटी हो, चाहे कोई भी फैसिलिटी हो, हर क्षेत्र में हमारे बच्चे बहुत अच्छा कर रहे हैं। इसी का परिणाम है कि आज लखनऊ पब्लिक स्कूल जाने माने स्कूल्स में गिना जाता है।
सर आपके भी ज़िंदगी में सर कोई ना कोई सर चुनौतियों का सर सामना करना सर पड़ा होगा, सर उसके बारे में सर कुछ बताइए।
चुनौतियाँ तो देखा जाए रोज़ ही आती रहती हैं। जब हम कोई ऑर्गेनाइजेशन चलाते हैं जहाँ पर 2000 से अधिक स्टाफ हो और अट्ठाईस हज़ार लगभग बच्चे पढ़ रहे हों तो उसमें किसी न किसी की समस्याएँ रोज़ ही आती रहती हैं। तो उनका जो है सही निवारण किया जाता है। क्या उनकी परेशानी है उसके अनुरूप हल दिया जाता है कि इसमें ये करना है, प्रिंसिपल सब परफेक्ट हो चुके हैं तो अपने स्तर से ही निपटा देते हैं, जिनका समाधान नहीं हो पाता है वो हमारे पास आती हैं, उनका मैं विधिवत निवारण करता हूँ। तो जो भी चुनौतियाँ हैं, हाँ इसके अलावा बहुत से जब आदमी आगे बढ़ता है, जब ऑर्गेनाइजेशन आगे बढ़ता है तो बहुत से लोग रोड़े अटकाने का भी काम करते हैं, दूसरे स्कूल वाले भी रोड़े अटकाने का काम करते हैं। तो उन सबसे निपटा जाता है और अपना एक ही उद्देश्य रहता है कि काम करते रहो, अच्छी सोच रखो और लोगों के हित में कार्य करते रहो, कभी आपका कुछ नुकसान नहीं कोई कर सकता है। तो इसी प्रकार से हम लोग जो है, चाहे कोई भी चुनौती आए, सबका सामना करते हैं और अच्छे से अच्छा काम करते हैं, अच्छा रिजल्ट देते हैं, बच्चों के अच्छे सिलेक्शन होते हैं। यही हम लोगों का उद्देश्य होता है कि हर बच्चे को अगर कोई कंपटीशन में बैठ रहा है तो उसका सिलेक्शन अच्छा हो, अगर कोई आ, मतलब जो है कोर्स पूरा कर चुका हो, डिग्री कोर्स, तो उसको तुरंत कोई जॉब मिले तो उसके लिए जॉब फेयर ऑर्गेनाइज करते हैं। तो इस तरह से हम लोग कार्य करते रहते हैं।
सर आजकल शिक्षा और सर जो व्यवसाय, सर शिक्षा और स्वास्थ्य है सर, उसको आजकल सर सारी दुनिया सर व्यवसाय के रूप में सर देख रही है। और सर आप इतने बड़े सर प्रबंधक और कॉलेजेस से स्कूल है आपके, तो सर आप और संस्थान से सर अपनी संस्था सर किस तरह सर अलग सर पाते हैं सर, उसके बारे में कुछ बताइए सर।
शिक्षा को व्यवसाय नहीं कहा जा सकता। हाँ, कुछ लोगों ने इसको व्यवसाय ज़रूर बना दिया है, कुछ स्कूलों ने अपने नाम बेचने शुरू कर दिए हैं, फ्रेंचाइजी बांट रहे हैं। तो ये सब जो है वास्तव में व्यवसाय बना दिया है उन्होंने, शिक्षा के पवित्र कार्य को बदनाम भी किया है। लेकिन लखनऊ पब्लिक स्कूल ना हमने किसी को फ्रेंचाइजी दी है और न ही यहाँ व्यावसायिक है। हमारी अगर फ़ीस को कंपेयर करें तो जितने भी अच्छे स्कूल कहे जाते हैं उनमें हमारी फ़ीस सबसे कम होती है। एक आम आदमी जितनी फ़ीस अफोर्ड कर सकता है उतनी फ़ीस हम रखते हैं और अच्छा वेतन देते हैं। तो ये कहना कि शिक्षा विद्यालय जो है व्यवसाय हैं, व्यावसायिक हैं, तो ये गलत है। हम तो सेवा करते हैं। सरकारी स्कूलों का हाल देख लीजिए, जहाँ वहाँ के टीचर ही अपने बच्चों को वहाँ नहीं पढ़ाते हैं, तो फिर ऐसे स्कूल, हम ही जैसे स्कूलों पर पर जिम्मेदारी आ जाती है कि हम लोग अच्छी शिक्षा दें, देश आगे बढ़े, हमारे बच्चे आगे बढ़ें, देश तरक्की करे और दुनिया के समृद्ध राष्ट्रों की श्रेणी में हमारा राष्ट्र भी हो। इसके लिए हम लोग जो है दिन रात कार्य करते हैं और अच्छी शिक्षा के साथ साथ सबसे बड़ी बात है कि हम बहुत बड़ा रोज़गार सृजन करते हैं, जो कि एक सबसे सच्ची मानव सेवा है। आज ये देखें कि जिनके रोज़गार थे कोरोना काल में चले गए, करोड़ों लोग बेरोज़गार हो गए, रोज़गार का कोई वो नहीं है। लेकिन लखनऊ पब्लिक स्कूल, हाँ ज़्यादातर स्कूलों ने कोरोना काल में वेतन कम दिया, लेकिन लखनऊ पब्लिक स्कूल ने अपने टीचर्स को पूरा वेतन दिया, किसी को निकाला नहीं और एनी how survive करते करके जो है उनको अपने स्टाफ को हमने जोड़े रखा और आज वही फिर से पूरे अपने जो है रंग में आ चुके हैं, पढ़ाई ज़ोरों पर चल रही है। तो लखनऊ पब्लिक स्कूल एक राष्ट्र की सेवा के लिए बना हुआ है और अब तक हमारे यहाँ के पढ़े हुए कई हज़ार विद्यार्थी जो हमारे पूर्व छात्र हैं, आज देश विदेश, दुनिया का ऐसा कोई देश नहीं है, दुनिया का ऐसा कोई शहर नहीं है जहाँ पर हमारे पढ़े हुए बच्चे, हमारे एलमनाई अच्छे पदों पर जॉब न कर रहे हों। इस तरह से हमारे बच्चे एक स्कूल के माध्यम से अच्छी शिक्षा पाकर के अच्छे पदों पर पहुँचे हैं तो बहुत बड़ी देश सेवा इस रूप में कर रहे हैं कि अपनी अर्थव्यवस्था मजबूत कर रहे हैं। जो विदेशों में बच्चे पढ़ रहे हैं, हर महीने करोड़ों रुपए विदेशी मुद्रा के रूप में कमा के अपने देश को लाते हैं और उसकी अर्थव्यवस्था मजबूत कर रहे हैं। तो इस तरह से हम लोग हर वो अच्छा कार्य कह सकते हैं, करते हैं जिसकी ज़रूरत है।
सर आपके भी सर ज़िंदगी में कोई ना कोई सर प्रेरणा स्रोत होंगे, सर कैसे और क्यों सर थे उसके बारे में सर कुछ बताएं।
हमारे जीवन में हर वह व्यक्ति जो अपना कार्य निष्ठा लगन से कर रहा है वो हमें बहुत प्रिय है। उसे हम कह सकते हैं कि मैं भी उन्हीं की तरह काम करता हूँ और आ, वही हम सबके प्रेरणा स्रोत होते हैं। हमारे टीचर्स भी बहुत से प्रेरणा स्रोत हैं। हम चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों को जो भी दिन रात सेवा करते हैं, डांट पड़ती है उनकी, और फिर भी मुस्कराते हुए काम करते रहते हैं, उन वो भी हमारे प्रेरणा स्रोत हैं, उनसे भी सबक लेने की ज़रूरत है। लेकिन विशेष रूप से जो हमारे प्रेरणा स्रोत हैं, जिनको आज भी मैं आ, अपना जो है रोल मॉडल मानता हूँ, डॉक्टर अब्दुल कलाम, जो हमारे पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं और अब इस दुनिया में नहीं हैं, उनसे हमें दो बार मिलने का अवसर प्राप्त हुआ, एक बार राष्ट्रपति भवन में और एक बार राष्ट्रपति के रूप में। वही उसी के कुछ महीनों बाद हमारे विद्यालय Lucknow public school Sahara state branch में आए थे, मुख्य अतिथि के रूप में नेशनल चिल्ड्रन साइंस फेस्टिवल के एक कार्यक्रम में। तो उनकी जो बातें थी, उनके विचार थे, उनकी कही हुई हर बात अनुकरणीय है। हर व्यक्ति के लिए अगर जीवन में कुछ बनना चाहता है, कुछ आगे जाना चाहता है, तो वो कलाम साहब की जीवनी पढ़ ले, कलाम साहब की कही हुई बातें पढ़ लें। दूसरे हमारे जो प्रेरणा स्रोत और बहुत पुराने हमारे नेता रहे सरदार पटेल, जो एक त्याग की प्रतिमूर्ति थे, जिनके कारण आज देश का स्वरूप दिख रहा है, वरना ये खंड खंड में विभाजित होके आज भारत के कितने टुकड़े होते हम लोग इमेजिन नहीं कर सकते हैं। पाँच सौ बासठ रियासतों को एक करके जिन्होंने सुदृढ़ भारत को बनाया था, वो हमारे प्रेरणा स्रोत हैं। छत्रपति शिवाजी महाराज हमारे प्रेरणा स्रोत हैं, जिन्होंने धर्म की रक्षा की, हिंदू धर्म को बचाया था और पूरे राष्ट्र को एक बहुत बड़ा साम्राज्य स्थापित किया था। तो इस तरह से देखा जाए बहुत से राजनेता जो रह चुके हैं, हमारे जो महान पुरुष हैं, वो हम सबके प्रेरणा स्रोत हैं। मैं सुभाष चंद्र बोस को अपना प्रेरणा स्रोत मानता हूँ। इस तरह से बहुत से लोग हैं, बहुत से हमारे नेता लोग रहे हैं, वो प्रेरणा स्रोत हैं।
सर आज सर आप हमारे प्राइम टीवी के सर माध्यम से हमारे दर्शकों सर बताइए सर जीवन को कैसे सरल और अनुभवी बनाएं, उसके बारे में सर कुछ बताइए।
जीवन को सरल बनाने का एक ही तरीका है कि हमेशा खुश रहें और खुश रहने के लिए अच्छे कार्य करें। अच्छे कार्य करेंगे तभी खुश रहेंगे, गलत काम करेंगे कभी खुश नहीं रहेंगे। कुछ न कुछ शंका लगी रहेगी, आ, लोग टोकेंगे या कोई बड़ा गलत कार्य कर दिया तो पुलिस और ये सब, तो वो डर बना रहता है। इसलिए खुश रहना है तो अच्छे कार्य करिए, देश को अपना आ, अपना स्वयं का एक बहुत ही पवित्र मानना चाहिए कि देश से बढ़कर कुछ नहीं है। देश को आगे बढ़ाने के लिए उसके लोगों की सेवा करिए और अनुशासन में रहिए, कर्तव्य परायण बनिए, देश प्रेम रखिए, यही सब चीज़ें हैं खुश रहने के लिए।
तो आपने देखा हमारे साथ मौजूद थे लखनऊ पब्लिक स्कूल के प्रबंधक और संस्थापक। उनका कहना है कि हमारा जो जीवन है उसको अनुभवी और सरल बनाने के लिए हमें खुश रहना चाहिए और अच्छे काम करना चाहिए और हम अपने देश के प्रति निष्ठा और प्रति से काम करना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही शख्सियत में, फिर हम आपको अगले सप्ताह में इसी प्रकार से प्रचलित और महान व्यक्ति से रूबरू कराएंगे। तक के लिए नमस्कार।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी।